Neeta and welcome to my channel cook with dil se. आज मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ चिकन ग्रेवी की रेसिपी, जो कि काफ़ी मसालेदार होती है और ये जिस तरीके से मैं बनाऊँगी वो बिहार में बहुत ही फेमस है। ये एक बिहारी स्टाइल में होगा और ये रेसिपी मैंने अपनी मम्मी से सीखा है। वो बहुत ही अच्छा बनाती थी, बहुत ही अलग स्टाइल में बनाती थी और उनकी काफ़ी तारीफ़ होती थी जब भी वो बनाती थी, तो मैंने भी उन्हीं से सीखा है और मैं फिर मैंने सोचा कि ये रेसिपी मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। तो आज मैं ये रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, चिकन ग्रेवी की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए और प्रोसेस शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने लिया है एक किलो चिकन और एक एक किलो प्याज भी लेंगे और साथ ही थोड़ा सा अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट और तड़के के लिए तेज़पत्ता, लाल सूखी मिर्च, एक कटोरी बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और थोड़ी सी काली मिर्च अक्खा। और यहाँ पे एक आप बात ध्यान ध्यान देने वाली है कि मैं एक किलो अगर चिकन लेती हूँ तो एक किलो प्याज भी लूँगी। रेशियो ऐसा ही रहता है मेरा प्याज का। तो और प्याज यहाँ बारीक काट लें और बहुत ही बारीक काटे तभी ग्रेवी अच्छी बनेगी। और उसकी लेयर्स निकाल लें, मतलब उसको अलग-अलग कर लें लेयर्स को। प्याज जो कटती है तो लेयर में कटती है ना, तो उसको लेयर्स को थोड़ा अलग कर लें तो जल्दी गल वो पकता है और ग्रेवी अच्छी बनती है। फिर यहाँ पे हम लोग कढ़ाई गरम करेंगे और उसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, सरसों का तेल। मैं हमेशा ही नॉनवेज कभी भी न मस्टर्ड ऑयल में ही प्रेफर करती हूँ, इससे एक अलग ही टेस्ट आता है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। वैसे आप जो भी तेल खाते हैं, जो भी यूज करते हैं आप अपने लिए, वो आप डाल सकते हैं, बट इसका एक अलग ही फ्लेवर आता है अगर सरसों के तेल में बनाते हैं तो नॉनवेज। यहाँ तेल गरम होने के बाद मैंने डाला लाल सूखी मिर्च और तेज़पत्ता। फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, अक्खा जीरा। थोड़ा सा इसको भूनेंगे हिलाते हुए। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छी। एक बार आप ज़रूर ट्राई करेंगे तो आप खुद टेस्ट करेंगे तो पता चलेगा कि कितनी अच्छी होती है ये।
फिर इसमें पहले एक चम्मच अदरक का पेस्ट और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे तेल में ही, ते, गरम तेल में पहले, और इसको भूनेंगे। और फिर बाकी जो बचा है पेस्ट अदरक लहसुन का वो बाद में यूज करेंगे। अभी के लिए एक एक चम्मच डालना है तेल में, गरम तेल में, और इसको अच्छे से मिलाएंगे और पकाएंगे ऐसे हिला हिला के। जैसे ही ये पके, अदरक लहसुन पक जाए, फिर इसमें ऐड करेंगे प्याज, कटा हुआ प्याज। आप देख सकते हैं कैसी लेयर्स खुली हुई हैं ये प्याज की, तो ऐसे ही आप रखें, अलग-अलग निकाल लें लेयर्स। यहाँ पे दूसरी चीज़ ध्यान देने वाली है कि ये थोड़ा सा हम लोग प्याज बचा के रखेंगे, पूरा अभी नहीं डालेंगे, करीब वन हैंडफुल बचा के रखेंगे और उसको बाद में लास्ट में यूज करेंगे। ग्रेवी के लिए थोड़ा सा पानी ऐड नहीं करेंगे हम लोग अलग से, और इसी की ग्रेवी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं प्याज भून लिया, धीरे धीरे इसको हाई फ्लेम पे भूनें प्याज को पहले। जब इससे पानी निकलने लगे और जलने लगे, पानी थोड़ा सूखने लगे, तो फिर मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। बट ये प्याज काफ़ी लाल होने तक भूनना है, काफ़ी भूनना है इसको पहले। यहाँ पे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि वो पक जाए और अच्छे से वो लाल हो जाए। करीब यहाँ मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए पकाएं इसको ढक के। आप देख सकते हैं वो पक रहा है, करीब आधा पक चुका है प्याज और इससे काफ़ी पानी भी निकला है। ऐसे बीच-बीच में करीब ढक के पकाएंगे और हिलाते रहेंगे, इसको चलाते रहेंगे। तब तक इसको पकाएंगे जब तक कि ये प्याज पक के आधा नहीं हो जाए। आप देख सकते हैं काफ़ी गल चुका है प्याज। फिर यहाँ पे मैंने थोड़ी देर के लिए ढक के पकाया। ये मीडियम फ्लेम पे ही पकाते रहें इसको, हाई नहीं करें, नहीं तो जल जाएगा। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से लाल भी हो चुका है और पक के आधा भी हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे चिकन।
चिकन को भी काफ़ी भूनना है ऐसे प्याज के साथ पहले। चिकन के बाद हम लोग इमीडिएट ऐड करेंगे नमक। वो इमीडिएट इसलिए करेंगे क्योंकि वो एक लेयर बन जाए नमक की चिकन के ऊपर और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है बेसिकली नमक पहले डालने से। वो टेस्ट में फ़र्क आता है, इसलिए मैं मैं, मेरा यही रहता है कि इमीडिएट मैं डालती हूँ। जैसे ही चिकन कढ़ाई में डाला वैसे ही आप नमक डालें। एक तो पकता भी जल्दी है और वो दूसरा इसका बेनिफिट ये रहता है कि एक लेयर बन जाती है ना नमक की तो वो काफ़ी अच्छा लगता है टेस्ट में, वो अलग टेस्ट आता है। यहाँ पे फिर से अच्छे से मिलाएंगे प्याज को और चिकन को। फिर यहाँ पे थोड़ी देर के लिए हम लोग लो टू मीडियम करके पकाएंगे। लो से थोड़ा सा हाई रखें फ्लेम और इसको पकने देंगे चिकन को करीब दो से तीन मिनट के लिए। फिर से चेक करके इसको चलाएंगे। और यहाँ पे अब चिकन को बहुत अच्छे से भूनना है, मतलब लाल होने तक भूनना है। वो कलर चेंज होने लगता है जब पकता है चिकन तो उसका ब्राउनिश कलर आने लगेगा, तब तक उसको भूनेंगे प्याज के साथ। और फिर से यहाँ थोड़ी देर के लिए ढक देंगे हम। और ये भी medium flame, low to medium flame पे और थोड़ी देर के लिए दो से तीन मिनट तक। अब आप बीच-बीच में चेक करें और चलाते रहें इसको ताकि वो जले नहीं। इसको आप रोटी के साथ, नान के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ आप खा सकते हैं। राइस के साथ भी काफ़ी अच्छी लगती है, बट वो थोड़ी सी ये इसका मैं थिक ग्रेवी थिक बनाती हूँ, तो जनरली थिक ग्रेवी और नान, रोटी, चपाती के साथ ही अच्छी लगती है। यहाँ आप देखिए चिकन बहुत अच्छे से भून चुका है, आप देख सकते हैं ब्राउन हो चुका है, इसका कलर थोड़ा लाल हो चुका है, तो इसका मतलब ये अच्छे से भून गया है और पक भी गया है। फिर इसमें अब आगे ऐड करेंगे मसाले सारे। अदरक लहसुन का पेस्ट जो कि बाकी बचा था, तो दो चम्मच मैंने लहसुन का पेस्ट डाला और दो चम्मच अदरक का पेस्ट। यहाँ ध्यान दीजिएगा बराबर बराबर मैं डालती हूँ। अगर दो चम्मच अदरक का पेस्ट है तो दो चम्मच लहसुन का पेस्ट होगा। फिर मैंने ऐड किया आ, काली मिर्च अक्खा करीब सात से आठ।
फिर मैंने इसमें ऐड किया हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड करें। जनरली नॉनवेज ज़्यादा थोड़ा तीखा सबको अच्छा लगता है। फिर मैंने ऐड किया धनिया पाउडर। धनिया पाउडर आधा चम्मच यहाँ पे डालें और जीरा पाउडर डबल डालें। अगर आधा चम्मच धनिया पाउडर डाले हैं तो जीरा पाउडर एक चम्मच डालें, ऐसा। और फिर इसमें मैंने ऐड किया काली मिर्च पाउडर। फिर इसमें मैंने ऐड किया गरम मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, जो कि मैंने घर, मैं घर पे ही बनाती हूँ तो ये मेरा होममेड गरम मसाला है। आप आप चाहे तो आप बाज़ार से भी ले सकते हैं या आपके, आप खुद बनाते हैं तो फिर ठीक है, होममेड ऑलवेज ही अच्छा रहता है। और फिर मैंने इसमें डाला चिकन मसाला, जो कि रेडीमेड आता है ना चिकन मसाला मार्केट में, वो मैंने डाला करीब आधा चम्मच। फिर इसको मिक्स करेंगे चिकन को और मसालों के साथ। मिक्स करने के बाद फिर से इसको ढक के पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। बट इसको मिक्स अच्छे से करना है मसालों को, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके अलट पलट करके पकाएंगे इसको। फिर यहाँ पे थोड़ी देर के लिए हम लोग ढक के पकाएंगे ताकि वो अंदर से पक जाए चिकन। और यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम यहाँ पे भी रखें, लो से थोड़ा हाई रखें। यहाँ पे आप देख सकते हैं पक रहा है और ग्रेवी भी काफ़ी अच्छी बन रही है। इसमें फिर ऐड करेंगे धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ। और फिर इसके बाद ऐड करेंगे जो हम लोग प्याज बचा के रखे थे वन हैंडफुल, उसको ऐड करेंगे ताकि इसकी ग्रेवी अब अच्छे, अच्छी बने। अलग से पानी मैं नहीं डालती, मतलब प्लेन पानी मैं नहीं, कभी नहीं यूज करती चिकन में। ये प्याज की पानी से ही वो ग्रेवी बनती है, तो इससे प्याज का पानी निकलेगा और उसी से ग्रेवी बनेगा। इसलिए मैंने लास्ट में ऐड किया वो प्याज का पानी ताकि थोड़ा सा ग्रेवी बन जाए इसका पा, इसके पानी से।
यहाँ पे अलग से पानी डालेंगे तो उसका टेस्ट अलग आता है। अगर वो प्याज का ही पानी से ये ग्रेवी बनेगा तो इसका अलग टेस्ट आएगा। तो मैं तो हमेशा नॉनवेज में ये प्याज का ही पानी डाल के प्याज को ना उसी के पानी से ग्रेवी बनाती हूँ। फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको पकने देंगे ताकि प्याज की ग्रेवी बने। और यहाँ पे हम लोग थोड़ी देर के लिए ढक देंगे इसको मीडियम फ्लेम पे ताकि वो पानी निकले प्याज का। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्रेवी बना, पानी इस, उस प्याज का पानी निकला। ये ऑलमोस्ट रेडी है हमारा चिकन ग्रेवी। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से और हमें बताएँ आपको कैसी लगी। आई होप कि अच्छी लग रही होगी। उम्मीद है कि अच्छी लगेगी आप लोगों को भी और बहुत ही टेस्टी लगती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक गई है। तो ये रहा मेरा आज का चिकन ग्रेवी का रेसिपी, एकदम आ, मेरे बिहार के स्टाइल में, और मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ और हम लोग ज़्यादातर इसी स्टाइल में पसंद करते हैं। हमारे घर में सबको पसंद यही आता है। एकदम होम होममेड फील आता है होममेड चिकन ग्रेवी का। तो आप भी बनाएं, इंजॉय करें और हमें बताएं आपको कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।